कॉंग्रेस और समाजवादी पार्टी की जुबानी जंग के बीच अब डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश भी शुरू हो गई है इसके लिए कॉंग्रेस अध्यक्ष मलीकार्जुन खडगे ने मोर्चा संभाल लिया है कडगे ने दावा किया है कि सीट शेरिंग कोई बड़ा इशू नहीं है और पांच राजो के चुनाव के बाद इसे सुलझा लिया जाएगा वहीं पार कॉंग्रेस के सीनियर लीडर दिगविजे सिंग ने भी अखिलेश की तारिफ की है सवाल उठता है कि गठबंधन में नाराजगी की खबरों के बीच क्या अब डैमेज कंट्रोल की कोशिश हो रही है क्या ये बयान बाजी अखिलेश का गुसा शांत कर पाएगी एक खास रिपोर्ट देखिए गठबंधन में रार के बाद अब डैमेज कंट्रोल की बार पांच राज़ों के चुनाव के बाद कितनी बन पाएगी बाद बीते दिनों अखिलेश रादव और अजे राय के बीच की जुबानी जंग सब ने देखी किसी ने किसी की हैसिया दिखाई तो किसी ने किसी को चिर्कुट नेता कह दिया साफ है जुबानी जंग की इंतिहा भला इससे जादा क्या होगी ऐसे में अगर विपक्षी एकता को कायम रखना है तो गठबंधन में तालमेल का फॉर्मूला तै करना ही होगा वर्नगठबंधन में जो गाठे दिख रही है उसका तूपना भी तै है फिलाल ये मोर्चा संभाला है कॉंग्रेस अध्यक्ष मलिका अर्जुन खडगे ने जिन्होंने दावा किया कि पांच राज्यों के चुनाव के बाद सब कुछ ठीक कर लिया जाएगा फाई स्टेट के एलेक्षन जो चल रहा है वो ठीक चल रहा है और हर जगे हमारे लोग काम कर रहे हैं और हमको कॉंफिडेंस है कि हम फाई स्टेट में जरूर जीतेंगे दरसल बयानबाजी की शुरुवात तब हुई जब यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्स अजे राय ने कुर्सी संभाली और पहली ही ट्रेस प्रीफिंग में दावा कर दिया कि कॉंग्रेस यूपी की सभी 80 सीटों पर चुनाव लड़ने के लिए तयार है जवाब में अखिलेश जादव ने कहा कि वो सीट बान नहीं दे रहे हैं अजे राय ने दोबारा 80 सीटों पर तयारी की बात कही जिसके बाद अखिलेश जादव भड़क गए कई बार बयानबाजी के बाद अखिलेश ने अजे राय का नाम लिये बगएर चिर्कुट नेता कह दिया जवाब में अजे राय ने कहा कि जो अपने पिता का सम्मान नहीं करते दूसरों का कैसे करेंगे कॉंग्रेश से बात नहीं बनी तो अखिलेश ने तीन बार में 33 प्रत्याश्यों का एलान कर दिया जिसके बाद ये साफ हो गया कि विपक्षी गटबंदन कम से कम यूपी में तो काम्याब होने वाला नहीं है क्योंकि अखिलेश ने खुलेयाम अपने बयान में कहा कि अगर उत्तर प्रदेश में गटबंदन नहीं तो देश में कैसे होगा उपर से कमलाज के बयान ने तो आग में घी डालने का काम कर दिया जिसके बाद गटबंदन के दूसरे नेताओं ने डैमिज कंट्रोल की कोशिश शुरू कर दी इस कड़ी में कॉंग्रिस नेता दिखविजे सिंग भी सामने आए और अखिलेश की तारीफों के फुल बान दिये कुल मिला के फिलाल तो सब कुछ ठीक करने की कोशिश हो रही है अखिलेश के सुरू भी थोड़े नरम पड़ गए है लेकिन जो जाकी सीट शेरिंग के बहाने अखिलेश ने दिखाई है वो पूरी पिक्चर बनके लोगसभा चुनाव में सामने नहीं आएगी इसकी क्या गैरेंटी क्योंकि कम से कम यूपी में अखिलेश चादव कॉंग्रिस को जादा सीटे देने के मूड में बिल्कुल नहीं है ऐसे में लोगसभा की यूपी की 80 सीटे राश्टिय इस तर पे गटबंदन की गाठे खोल दे तो हैरानी नहीं होनी चाहिए बिरो रिपोर्ट न्यूगवान इंडिया